नमस्कार में हूँ पृतीक्षा वर्माप देख रहे हैं इंगे 24 इंटो 7 लाइफ टीवी रुख करते हैं इस वक्त की एहम खबरों का उत्यप्रिदेश के आगरास्ति श्रीपारस अस्पताल के संचालक को मौक डिल के दौरान मरीजों की मौत के मामले में डियम ने क्लीन चिट दे दी है जिहां संचालक डॉक्टर अरिंजे जैन को डियम ने मामले में पूरी तरह से क्लीन चिट दिया है इस मामले में जनप्रतिनीदियों ने सवाल उठाए हैं और मामले की शिकायत मुख्यमंत्री योगिया दितिनाज से करने की बात कही है आपको बता दें कि जांच रिपोर्ट में 16 लोगों की मौत सुईकार की गई लेकिन अस्पताल संचालक को मामले में जिम्मेदार नहीं माना गया है डियम की रिपोर्ट में पीडित के बयानों का कहीं भी जिक्र नहीं है अरिंजे जैन के बयान के आधार पर एकतरफा रिपोर्ट तयार करने की आरूप लगे हैं बताया जा रहा है कि जिलादिकारी आगरा ने जांच रिपोर्ट आने के से पहले ही संचालक को क्लीन चीट देने के संकेत दे दिये थे अब सवाल उठ रहे हैं कि जब संचालक अरिंजे जैन निर्दोस हैं मौक ड्रिल का वीडियो सामने आने पर अस्पताल को सील कर उस पर मुकदमा क्यों दर्ज किया गया सवाल ये भी है कि जब जिलादिकारी पहले मौक ड्रिल की वजह से चार मौते होना बता रहे थे तो जांच रिपोर्ट में सोलह मौते क्यों स्विकार की गई डियम की पूरी रिपोर्ट में वीडियो वाइरल करने पर जोर रहा लेकिन एडियम को दिये पीडित के बयान का जिक्र नहीं किया गया आगरा के जन प्रतिनिदियों ने जांच रिपोर्ट पर सवाल उठा है और मुख्यमंत्री से मिल पूरे मामले को अवगत कराने की बात कही है आपको बताते चलें कि श्रीपारस हॉस्पिटल के एक वाइरल वीडियो से हरकम पमच गया था इस वीडियो में हॉस्पिटल में ऑक्सिजन संकट में मौक्ड्रिल से 5 मिनट में 22 गंभीर मरीजों की मौत की बात कही जा रही थी वीडियो में हॉस्पिटल संचालक के सामने एक सक्स बोलता है कि 22 लोग मर गये थे यह पूरी बातचीत 26-27 अपरेल को सामने आई ऑक्सिजन संकट के संदर्ब में थी स्रीपारस अस्पिटाल में मौक्ड्रिल बीटे 26 अपरेल 2021 की शुबा साथ बजे की बात है इस वक्त अस्पिटाल में 96 कोरोना मरीज भरती थे जिनमें से केवल 74 मरीज जिन्दा बचे अस्पिटाल के संचालक डॉक्टर अरिंजय जैन ने चार वीडियो वाइरल किये जिनमें वो ऑक्सिजन के बड़े संकट वाले दिन का किस्सा बया कर रहे हैं इसे लेकर हंगामा खड़ा होने पर हॉस्पिटाल संचालक वीडियो को तोड मरोड कर वाइरल करने की बात कही थी